हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? और एक बार फिर ये समास की दूसरी वीडियो लेकर मैं आ रहा हूँ। तो कैसी लगी आपको ये पहली वीडियो जो हमने बनाई थी, जिसमें हमने अव्ययीभाव समास पढ़ा था, जिसका हम एक उदाहरण ले चुके हैं कि उपसर्ग के साथ में अगर शब्द को जोड़ा जाए, ठीक है, तो सामासिक पद क्या बनता है। ठीक, तो आगे दूसरा उदाहरण लेने से पहले हम इसको दोबारा से फिर दोबारा पढ़ लें, एक बार रिवीजन इसका कर लें। ठीक, तो मैं आपको बता दूं कि समास का जो शाब्दिक अर्थ होता है वो संक्षेप होता है, समस्त पद होता है, सामासिक पद होता है जिसको हम समास वाला पद ही बोल देते हैं, और संपूर्ण पद होता है। तो ये सामासिक पद या संक्षेप पद या क्या होता है? ये होता है कि किसी एक बड़े मतलब एक बड़ी व्याख्या को सब कम से कम छोटे शब्दों में बताना। ये जो मतलब कितने चार छः शब्दों का एक पूरा वो हो, सेंटेंस वाक्य हो, उसको एक शब्द में निचोड़ देना, ठीक, वो सामासिक पद कहलाता है। समास विग्रह वो होता है जैसे एक कोई एक शब्द है और उस एक शब्द को कई अन्य शब्दों के द्वारा बोल बताना, समझाना पूरी डिटेल से। तो परिभाषा हमने देखी समास विग्रह की परि, विग्रह की जो परिभाषा बनी वो ये बनी, एक शब्द को कई शब्दों द्वारा बोलना। जैसे कि कमल नयन एक शब्द है और इसको हमने बोला कमल के समान नयन, ठीक, एक शब्द था और हमने इसके चार शब्द बना दिए, तो ये समास विग्रह की परिभाषा हुई। और संक्षेप या सामासिक पद या समास वाले पद की जो परिभाषा बनी वो ये बनी, कई शब्दों को छोटा कर एक शब्द में परिवर्तन करना। मतलब ये कई शब्द थे कमल के समान नयन, उसको हमने छोटा करके एक शब्द में लिपेट दिया और उसे कहते हैं कमल नयन। ठीक, आगे चलते हैं। तो आगे ये था, इसकी परिभाषा हमने देखी। परिभाषा में ये था कि एक शब्दांश होगा और एक शब्द होगा। तो शब्दांश किसे कहते हैं, मैंने आपको वो समझाया बहुत अच्छे से। शब्दांश उपसर्ग होता है, मतलब उपसर्ग का और शब्दांश का एक ही अर्थ होता है। और उपसर्ग या शब्दांश जो होता है वो किसी भी शब्द के आगे जुड़ता है और उपसर्ग का एक अपना अर्थ होता है। ये किसी भी शब्द के अगर आगे लगता है तो उसका पूरा मतलब बदल देता है। और ये नहीं कि एक उपसर्ग केवल एक ही सा एक ही शब्द से में लगेगा, नहीं, बल्कि एक उपसर्ग कई शब्दों में लग सकता है। ठीक है, प्रत्यय क्या होता है? प्रत्यय वो होता है जो शब्द के पीछे लगता है। तो लेकिन शब्द इसमें उपसर्ग में और प्रत्यय में ये फ़र्क होता है कि उपसर्ग का अपना कोई मतलब होता है, जबकि प्रत्यय का कोई मतलब नहीं होता, कोई अर्थ नहीं निकलता। लेकिन प्रत्यय हुआ या शब्दांश उपसर्ग हुआ या फिर अव्यय निपात, ये एक ऐसे हैं जो लिंग वचन कालकारक में कभी भी परिवर्तन नहीं होते, मतलब ये बदलते नहीं हैं, जैसे हैं वैसे के वैसे रहते हैं। ठीक है, दूसरा हमने देखा एक शब्द होगा फिर बाद से भी एक शब्द होगा, तो दोनों शब्द मिलके सामासिक पद जो बना हमारा, दिन रात बना, माता पिता बना और भाई बहन, ये भी माँ, दिन भी एक शब्द है और रात भी एक शब्द है, ठीक है। ऐसी माता एक शब्द है, पिता भी एक शब्द है। तीसरा हमने देखा पद, एक पद प्लस एक पद, मतलब आगे भी पद और पीछे भी पद। पद क्या होता है? पद वो होता है जिसमें विभक्ति कारक चिन्ह छुपा होता है, ठीक है। जैसे जैसे हमने देखा चिड़ियाघर, मतलब चिड़िया का घर, और इसमें विभक्ति मतलब कारक चिन्ह क्या हुआ? कारक चिन्ह हुआ का, मतलब चिड़िया का घर। चिड़ियाघर है तो चिड़ियाघर को हम जब खोल के इसका समास विग्रह करेंगे तो इसको चिड़िया का घर बोलेंगे, ठीक है। तो इसमें कारक चिन्ह क्या हुआ? कारक चिन्ह का हुआ। हिमालय मतलब हिम के लिए आलय, मतलब आलय मतलब घर, ठीक है, हिम के लिए घर, तो इसमें के लिए कारक चिन्ह हुआ, ठीक। और विद्यालय, विद्या के लिए घर, तो विद्या के लिए, के लिए एक कारक चिन्ह हुआ और ठीक है विद्यालय। दो या दो से अधिक शब्दों का मेल, ये चौथी डेफिनेशन परिभाषा आपकी है, दो या दो से अधिक शब्दों का मेल। जैसे आन बान शान, बाल लाल बाल पाल, तन मन धन, रोटी कपड़ा और मकान। ये जो बीच में चिन्ह लगा हुआ है ना माइनस का, ये इसको और की जगह भी इसे इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन जब मैं आपको ये चिन्ह पूरे बताऊंगा, समझाऊंगा कि किस को मतलब जो चिन्ह होते हैं किसका क्या मतलब होता है, किस टाइप का होता है, कहाँ लगता है कहाँ नहीं, वो अगला एक चैप्टर है अपना, उसे करेंगे बात से। तो ये परिभाषा इसकी पूरी हमने दी है कि जिस शब्द में कोई विभक्ति कारक चिन्ह छिपा हो पद कहलाता है, मतलब पद जिसमें कोई विभक्ति कारक चिन्ह छुपा हो। जैसे कि हमने चिड़ियाघर लिखा है इसमें, तो चिड़िया का घर, ठीक है। हिमालय, हिम के लिए आलय, विद्यालय, विद्या के लिए आलय, ठीक है। शब्दांश और शब्दांश का और उपसर्ग का एक ही मतलब होता है, मैंने आपको बता दिया। जैसे आजीवन था, ठीक, आजीवन, तो आजीवन में आ उपसर्ग होगा, जीवन एक शब्द होगा, तो शब्दांश और उपसर्ग का एक ही अर्थ होता है। आगे देखते हैं समास के चार भेद, मतलब चार या छह भेद। छह भेद कब होंगे? छह भेद जब होंगे जब कर्मधारय समास और द्विगु समास को अलग अलग मान्यता दी जाएगी तो छह होंगे। और अगर कर्मधारय समास और द्विगु समास को अगर तत्पुरुष समास में गिनती होती है तो इसका छः हो, सॉरी चार होगा। और अगर ऑप्शन में चार और छः दोनों आते हैं तो सही आंसर छः होगा, और अगर किसी वजह से छः नहीं है, ऑप्शन में चार है, तो राइट आंसर चार होगा। फिर ये मानना कि आपको जो चार दिए गए हैं वो ये दिए गए हैं कि कर्मधार कर्मधारय समास और द्विगु समास तत्पुरुष के अंदर ले लिए, ठीक है, तब चार आंसर होगा। तो ये डेफिनेशन है हमारी। जब कर्मधारय समास व द्विगु समास तत्पुरुष समास के अंदर आ जाते हैं तब समास के चार भेद होते हैं, अन्यथा छः भेद होते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे अव्ययी भाव। पहला समास जो आएगा हमारा अव्ययी भाव समास आएगा। अव्ययी भाव में क्या है? अव्ययी भाव वो होता है जिसका प्रथम पद प्रधान होता है, ठीक। और अव्ययी भाव में हमेशा प्रथम पद पे क्या होगा? एक उपसर्ग होगा या निपात होगा या फिर अव्यय होगा। तो उपसर्ग क्या होता है? उपसर्ग वो होता है जिसका अपना कोई अर्थ हो, हर शब्द के आगे जुड़ के उसका मतलब अलग अलग निकाला गया। ये नहीं कि कोई भी एक उपसर्ग है और अन्य किसी शब्दों के साथ जोड़ दे तो उसका एक ही मतलब होगा, नहीं, जिस शब्द के साथ जुड़ेगा उसका अलग ही अपना मतलब होगा और उपसर्ग का अपना कोई अर्थ होता है। निपात, निपात होते हैं जिसे खर्च न, मतलब जो अलग टाइप का हो। जैसे कि मैं कह दूं कि मैं स्कूल जा रहा हूँ, ठीक। और अगर इसमें स्कूल, मैं स्कूल जा रहा हूँ और इसमें अगर निपात हम जोड़ते हैं तो निपात जोड़ के क्या करो, जैसे कि ये सोचो मैं भी स्कूल जा रहा हूँ, एक तो वाक्य था कि मैं स्कूल जा रहा हूँ, दूसरा है कि मैं भी स्कूल जा रहा हूँ, मतलब इसमें बल लग गया, भी जोड़ दिया, तो जिसमें बल लगाने के लिए निपात का प्रयोग किया जाता है। अव्यय, अव्यय क्या होते हैं? अव्यय होते हैं ए खर्च वाले, जिन्हें खर्च ना कर ए मतलब अव्यय, व्यय होता है खर्च और ए होता है ए मतलब बिना खर्च वाला, अव्यय वो होता है। ठीक, ये सब आगे मैं पढ़ाऊंगा। उपसर्ग, निपात, अव्यय कभी भी किसी भी लिंग वचन काल कारक में नहीं बदलते, ये मैं आपको बता चुका हूँ पहले भी कि उपसर्ग हुआ, निपात हुआ या फिर अव्यय हुआ, ये कभी भी लिंग वचन काल कारक में कभी भी परिवर्तन नहीं होते। ठीक, आगे देखो, पहला पद अव्यय, उपसर्ग, निपात में से कोई भी एक हो सकता है। हाँ, मैंने आपको बताया कि या तो उपसर्ग होगा, जो अव्यय भाव का जो उदाहरण होगा उसमें या तो सबसे आगे उपसर्ग लगा होगा या निपात लगा होगा या अव्यय लगा होगा। ठीक, तब उसकी पहचान होगी कि हाँ ये उसका अव्यय भाव का उदाहरण है। इस पहले पद की प्रधानता होगी, बिल्कुल मैं आपको बता दिया जो इसका अव्यय भाव का जो उदाहरण होगा उसकी पहले पद की प्रधानता होगी। ठीक, अव्यय भाव समास का उदाहरण कभी भी, मतलब अव्ययी भाव जो समास है उसका उदाहरण कभी भी स्त्रीलिंग या पुल्लिंग का नहीं होगा, बल्कि एक अलग ही लिंग का होगा जिसे नपुंसक लिंग बोल देते हैं। ठीक, आगे चलते हैं। आगे हमने पहला उदाहरण देखा उपसर्ग प्लस शब्द, मतलब उपसर्ग के साथ में एक शब्द जोड़ के जो हमारा सामासिक पद बनता है वो क्या है। देखो आ हमारा उपसर्ग रहा और मरण एक शब्द बना, तो इसका जो सामासिक पद बना आमरण। आमरण में उपसर्ग क्या हुआ? आमरण में आ उपसर्ग हुआ। ऐसी दुस, ये दुस हुआ और दुस के साथ में शब्द जोड़ दिया, दुस हमारा उपसर्ग है और शब्द हमारा साहस, तो हमें क्या प्राप्त हुआ? सामासिक पद दुस्साहस। ठीक, ऐसे प्रीति, प्रीति एक उपसर्ग है और शब्द फल। ठीक, तो प्रीति और फल, तो दोनों को हमने उपसर्ग और शब्द को जोड़ के प्रतिफल प्राप्त करा। ठीक, तो अब आगे देखते हैं। आगे दूसरा उदाहरण हमने लिया निपात प्लस शब्द, मतलब शब्द के साथ में अब आगे निपात जोड़ेगा तब इसका हमें अव्ययीभाव समास का उदाहरण प्राप्त होगा। कैसे? देखो यथा प्लस क्रम, यथा हमारा एक निपात है, क्रम एक शब्द है, तो यथा क्रम समस्त पद बन गया हमारा सामासिक पद। तथा और योग्यता, तथा प्लस योग्यता, तथा योग्यता। ठीक, समस्त पद हमारा तथा योग्यता प्राप्त हुआ। भर पेट, मतलब भर हमारा निपात हुआ और शब्द पेट, पेट के एक शब्द है तो भर पेट ये हो गया। ठीक, दोनों को जुड़ के भरपेट हमें प्राप्त हुआ। ठीक, ये निपात, अव्यय या उपसर्ग, इसका एक अपना अलग चैप्टर है। ठीक, तो इसको मैं बहुत अच्छी तरह से बहुत डिटेल में आपको समझाऊंगा एक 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 पॉइंट के हिसाब से। तो बस केवल ये देख लेना, अव्यय भाव का जो उदाहरण होगा वो ना तो नपुंसक मतलब सॉरी ना तो पुल्लिंग का होगा और ना ही स्त्रीलिंग का होगा, बल्ले बल्कि अन्य लिंग का होगा, जिसे हम नपुंसक लिंग बोल देते हैं। और अव्ययीभाव समास का जो उदाहरण होगा उसके, उसका पहला मतलब प्रथम पद जो होगा वो प्रधान होगा, और इसमें या तो उपसर्ग जुड़ा होगा शब्द में, या फिर निपात जुड़ा होगा, या फिर अव्यय जुड़ा होगा, तब वो अव्ययीभाव समास का उदाहरण बनेगा। तो तीसरा देखते हैं उदाहरण। तीसरा अव्यय प्लस अव्यय, मतलब ये भी अव्यय और अव्यय के साथ में अव्यय जोड़ दिया, तो धीरे भी एक अव्यय है और ये धीरे भी, मतलब दोनों अव्यय अव्यय जुड़ के धीरे धीरे बना, ठीक। जल्दी भी अव्यय है और इधर जल्दी, तो जल्दी जल्दी भी अव्यय बना, अलग अलग, तो अव्यय के साथ में अव्यय जोड़ा गया, ठीक। ये अव्यय ये सब मैं आपको अलग चैप्टर में कराऊंगा, ये बहुत सारे शब्द हैं, वर्ड हैं, तो वो मैं आपको अलग चैप्टर, क्योंकि इसके अव्ययीभाव समास का उदाहरण अलग ही पता लग जाती है, इनका कोई मतलब नहीं होता जो आगे जोड़े जाते हैं। इसमें ना तो आप ये डिसाइड कर पाओगे कि ये स्त्रीलिंग है ना पुल्लिंग है, जब ये आपको पता ना लगे कि स्त्रीलिंग के है नहीं है, पुल्लिंग है कि नहीं है, तो सीधी सी बात है नपुंसकलिंग का वो हो जाएगा। और आपको ये पहचान यही है, निपात हुआ, उपसर्ग हुआ, या फिर अव्यय शब्द हुआ जो आपके शब्द के आगे जोड़े जाएंगे, वो अव्ययीभाव समास का उदाहरण बैठेगा। क्योंकि मैं इसे चैप्टर पूरा कराने के बाद में आपको पूरा प्रैक्टिस के लिए कम से कम सौ क्वेश्चन लेकर आऊँगा, उसमें बिल्कुल डाउट क्लियर कर देंगे। हालांकि ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको, इस तरह से पूरी डिटेल में बताया जाएगा, इसकी बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। अब देखते हैं अगला, तो आगे आ जाता है हमारा द्वंद्व समास। देखो दूसरी अब कंडीशन आ गई इसमें, जो समास के हमारे छः भेद थे, छः या चार, तो उसमें द्वंद्व समास हमने ले लिया, ठीक। द्वंद्व समास का जो अर्थ होता है वो प्रतियोगिता होता है, या प्रतिस्पर्धा होता है, या प्रतिद्वंदिता होता है। प्रतिस्पर्धा, प्रतियोगिता, प्रतियोगिता क्या होती है? जैसे राम रावण, मतलब आपस में एक दूसरे का विपरीत, राम और रावण, ठीक है। प्रतियोगिता एक दूसरे से मतलब बहस वाला प्रतियोगिता वही होता है ना, जो, जो आप कह दो जैसे कि बहस कर रहे हैं आपस में, कौन ज़्यादा पावर में है या कौन कम पावर में है, तो वही प्रतियोगिता हो गई। प्रतिस्पर्धा मतलब कर्ण अर्जुन, ठीक। प्रतिद्वंदिता मोदी राहुल, तो ये प्रतिद्वंदिता क्या होती है? मोदी राहुल, जैसे कि अब एक दूसरे को होल्ड कर रहे हैं, और मतलब विपरीत कहने का मतलब ये है कि विपरीत होना, ये इसका अर्थ होता है। प्रतियोगिता, प्रतिस्पर्धा और प्रतिद्वंदता द्वंद्व समास का उदाहरण होता है, मतलब अर्थ होता है, ठीक है। अब देखते हैं इसकी कुछ थोड़ी सी परिभाषाएं, जैसे कि इस समास के दोनों पद प्रधान होते हैं। जो द्वंद्व समास है इसका दोनों पद प्रधान होते हैं, प्रथम भी और द्वितीय भी, ठीक। विलोम शब्दों में भी द्वंद्व समास होगा। देखो जैसे मैंने बताया राम रावण, कर्ण अर्जुन, मोदी राहुल, ये विलोम शब्द है और इसमें भी द्वंद्व समास पाया जाएगा। जैसे कि एग्जाम्पल हमने ले लिया दिन रात लाभ हानि, तो दिन का विपरीत रात होगा, लाभ का विपरीत हानि होगा, तो मतलब जितने विपरीत शब्द होंगे सभी द्वंद्व समास के अंदर आएंगे। योजक चिन्ह, तो इसमें योजक चिन्ह का प्रयोग होगा। योजक चिन्ह में और, यथा, या, च, अथवा एवं अथवा, इन शब्द का मतलब प्रयोग होगा। और अगर ये भी ना हो तो फिर वो माइनस वाला जो मैंने चिन्ह आपको बताया था, माइनस की तरह जो होता है, वो चिन्ह इसमें लगा मिलेगा, ठीक। तब ये मतलब द्वंद्व समास का उदाहरण बनेगा। और बहुत सी ऐसी कंडीशन है, लेकिन जो मैं आगे बताऊंगा हर उसमें क्लियर करता हुआ चलूँगा। और तीसरा है आवर्ती पुनरावर्ती, जैसे रात रात, मतलब हरा हरा, पीला पीला आदि, मतलब आवर्ती या पुनरावर्ती, मतलब कहने का मतलब ये है कि एक शब्द को दो बार बोलना, ठीक है। जैसे रात रात और हरा हरा, पीला पीला आदि, कुछ भी हो सकता है, बाकी एक शब्द को दो बार बोलना वो आवर्ती पुनरावर्ती कहलाती है, ठीक। वो भी द्वंद्व समास का ही उदाहरण होगा, जिसमें दिन रात और मतलब सॉरी रात रात दिन दिन, तो ये सब आएगा। देखो योजक चिन्ह बीच में लगा हुआ है, इसमें माइनस का निशान होता है ना, ये योजक चिन्ह कहलाता है। जो योजक चिन्ह इसमें लगा हुआ मैंने आपको बताया, योजक चिन्ह की जगह और भी आ सकता है, या भी आ सकता है, च भी आ सकता है, एवं भी आ सकता है, अथवा भी आ सकता है। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना, जो च है ये संस्कृत का शब्द है। जो संस्कृत का अगर शब्द कोई होगा तो उसमें च का प्रयोग होगा, ना कि कोई हिंदी या इंग्लिश का कोई ऐसा हो तो उसमें च का प्रयोग नहीं होगा। बल्कि अगर द्वंद्व समास का उदाहरण संस्कृत वाला है तो च के बीच में च का प्रयोग होगा योजक चिन्ह की जगह, ठीक। अर्धावर्ती पुनरावर्ती, सार्थक या निरर्थक। अर्धावर्ती पुनरावर्ती, जैसे धागा वागा, मतलब एक धागा होता है, अगर सपोज करो जैसे तुम किसी एग्जाम हॉल में बैठे हो, या फिर ये सपोज करो तुम मार्केट गए हैं, तो आपने कुछ सौदा आपने खरीदना मार्केट से, और आप बोल दो कि सपोज करो बिस्कुट ही मांग रहे हैं आप, आप दुकानदार से बोलोगे हमें बिस्किट विस्किट दे दे, मतलब बिस्किट दे दे, अगर बिस्किट ना हो बिस्किट या कुछ और दे दे जो उसी काम को करे, मतलब वो होता है अर्धावर्ती या पुनरावर्ती, मतलब हाँ अर्धावर्ती या पुनरावर्ती वो कहलाता है। जैसे कि हम कोई चीज़ हम मांग रहे हैं, जैसे सपोज करो उसमें एग्ज़ाम हॉल में बैठे हैं, कॉपी सिलनी है हमें, धागा मांग ले, धागा जब टीचर से बोले कि धागा वागा दे दो हमें, मतलब अगर धागा नहीं है, धागे की जगह कुछ ऐसा दे दो जिससे धागे का काम हो जाए, तो वो हमारी अर्धावर्ती पुनरावर्ती कहलाते हैं। जैसे रोटी वोटी, चाय वाय, पानी वानी, मतलब पानी नहीं है तो पानी की जगह कुछ और दे दो जिससे पानी का काम हो जाए। चाय वाय, चाय नहीं है तो चाय की जगह कॉफ़ी दे दो, वो चाय का काम कर देगी। रोटी वोटी, रोटी नहीं है तो कुछ और दे दो जिससे पेट भर जाए। कहने का मतलब अर्धावर्ती पुनरावर्ती वो होता है, ठीक। आगे देखते हैं, आगे है संबंध। अगर किसी उसमें संबंध आता है, किसी भी आप समास के उदाहरण में अगर संबंध पाया जाता है वो द्वंद्व समास का उदाहरण होगा। कैसे? जैसे पिता पुत्र, मतलब पिता और पुत्र आया तो आपस में संबंध है इनका, ठीक है। भाई बहन, भाई बहन में भी संबंध है, गुरु शिष्य इनमें भी संबंध है, और बहुत सारे उदाहरण हैं अनेक प्रकार के। तो जहाँ भी संबंध आपको दिखाई दे वो उसका द्वंद्व समास का उदाहरण हो जाएगा। अब आगे देखते हैं दो या दो से अधिक शब्दों का प्रयोग।
जैसे आन बान शान, मैंने आपको बताया कि दो शब्द हों या दो से अधिक शब्द हों तो वो उदाहरण इसी का आ जाएगा, द्वंद्व समास का। लेकिन द्वंद्व समास की पहचान क्या है? द्वंद्व समास की पहचान ये योजक चिन्ह बीच में लगा होगा, और हो, अथवा हो, या हो, एवं हो। अगर च कहीं आया तो च सिर्फ़ वहीं आएगा जहाँ संस्कृत का वो उदाहरण होगा, तब वहाँ च का प्रयोग होगा, अन्यथा च का प्रयोग नहीं होगा। ठीक? तो आन बान शान, लाल बाल लाल बाल पाल और तन मन धन। ठीक है? तीन शब्द हैं और बीच में योजक चिन्ह लगा हुआ है। और अगर योजक चिन्ह हम हटा भी दें में तो इस हटाने की जगह आन और बान और शान ऐसा भी आ सकता है। ठीक? योजक चिन्ह की जगह हमने वो बताया था और हुआ, अथवा हुआ, या हुआ, एवं हुआ, तो ये सब लग सकते हैं। और आगे देखते हैं, एक से दस तक की संख्या तथा बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, सौ, एक हज़ार, दस हज़ार, एक लाख या एक करोड़ या दस लाख या कुछ भी ऐसा हो, इन सभी संख्याओं को छोड़कर बाकी संख्याओं में द्वंद्व समास होगा या इन संख्याओं में द्वंद्व समास नहीं होगा। मतलब जो ये हैं, जो पूरी कंप्लीट संख्या है उनमें द्वंद्व समास नहीं होगा। जैसे अब आपसे बोल दिया जाए कि ग्यारह में बताओ, तो ग्यारह में दस और एक और लगा, और की जगह हम योजक चिन्ह का प्रयोग कर सकते हैं, तो दस और एक मतलब आया उसमें, जैसे दस और बीस, ठीक। अगर दस बीस को, हालाँकि जो मैंने आपको ये बताया कि दस में, ये दस में द्वंद्व समास नहीं होगा, लेकिन ये दस और बीस है, दोनों ले ली गए, तो और बीच में आया योजक चिन्ह आया, योजक चिन्ह की जगह हम और भी लगा सकते हैं दस बीस, तो इसमें द्वंद्व समास होगा अगर दो संख्याएं पाई जाती हैं। और केवल अगर सिंगल पे देखोगे तो सिंगल पे ये नहीं होगा। जो भी एक से दस तक की संख्या और बीस तीस या पूरी कंप्लीट संख्याओं में द्वंद्व समास नहीं होगा। द्वंद्व समास केवल उनमें होगा जो अनकम्प्लीट संख्या होंगी। जैसे कि इक्यावन ले लो, इक्यावन में क्या होता है पचास और एक और आगे बीच में, और की जगह हम योजक चिन्ह प्रयोग कर सकते हैं। ये सपोज करो इक्यासी ले लो, एट्टी वन, तो एट्टी वन में क्या होगा अस्सी प्लस एक, मतलब प्लस अस्सी और एक और योजक चिन्ह बीच में बन गया और, और भी आ गया, तो ये हमारा द्वंद्व समास का उदाहरण होगा। अब आगे देखते हैं, आगे है अवयव, अव्ययीभाव समास और द्वंद्व समास में अंतर। देखो अब वो होता क्या है, अव्ययीभाव समास के जो उदाहरण होती है डेफिनेशन वो ये है, इन्हें लिंग वचन काल कारक में नहीं बदला जा सकता। मैंने आपको बताया था अव्ययीभाव का जो उदाहरण होगा उस वो उसका पहला पद प्रधान होगा और पहले पद प्रधान में आप या तो उपसर्ग पाया जाएगा या फिर निपात पाया जाएगा या फिर अव्यय पाया जाएगा। ये तीनों जो होते हैं ये किसी भी लिंग वचन काल कारक में नहीं बदले जाते। उपसर्ग एक ऐसी होती है जो किसी भी शब्द के आगे लगाया जाता है और वो आगे लगने पे वो शब्द का मतलब ही चेंज कर देता, उसमें परिवर्तन दे देता। और उपसर्ग का अपना भी एक ये शब्द का छोटा सा हिस्सा होता है जिसका अपना भी कोई अर्थ होता है, जबकि प्रत्यय का अपना कोई अर्थ नहीं होता और प्रत्यय शब्द के पीछे लगाया जाता है। और ये जो निपात होता है, निपात ये किसी चीज़ में बल देना है तो निपात का प्रयोग होगा, ठीक। ऐसा ही अव्यय है, अव्यय मतलब अखर्च वाला, ठीक। सब ये सब आपको आगे आगे बताऊंगा मैं। तो ये इसमें जो उदाहरण है अव्ययीभाव के, धीरे धीरे, ठीक। तो धीरे धीरे में क्या है, तो धीरे धीरे में योजक चिन्ह बीच में आया और योजक चिन्ह हमने कहाँ बताया? द्वंद्व समास में बताया। तो यहाँ दिक्कत होती है। लेकिन धीरे धीरे क्या है? धीरे धीरे एक निपात शब्द है जो बल मतलब बल प्रयोग होता है जिसमें। तो धीरे धीरे, जल्दी जल्दी, अलग अलग का अभी अभी, तो ये अवयवी समास है, जबकि ये एक निपात है, ठीक। तो निपात का प्रयोग हुआ। और अगर मैं देखूं बातों बात, कानों कान, हाथों हाथ, लेकिन ये इसी ये जो बातों बात है, कानों कान है और हाथों हाथ है, ये द्वंद्व समास के भी उदाहरण है। कैसे? जैसे कि बात बात, कान कान, हाथ हाथ। लेकिन द्वंद्व समास जो होगा इन्हें लिंग वचन कालकारक में बदला जा सकता है, जबकि अव्ययीभाव के जो उदाहरण हैं वो लिंग इनका लिंग वचन कालकारक में इन्हें नहीं बदला जा सकता, जबकि द्वंद्व समास के जो हैं इन्हें लिंग वचन कालकारक में बदला जा सकता है। कारक जो होते हैं, कारक चिन्ह हमारे आठ प्रकार के होते हैं और कारक विभक्ति जो होती है वो हमारी सात प्रकार की होती हैं, ठीक। सब आपको बताया जाएगा आगे। इन्हें लिंग वचन कालकारक में बदला जा सकता है। रात रात, जैसे कि अब हम इसे रात को हम रातों भी कर सकते हैं, ठीक। तो ये बदल गया लिंग में। और दिन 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 का हम दिनों भी कर सकते हैं, और सुख का हम सुखी भी कर सकते हैं, दुख का दुखी भी कर सकते हैं, हरा का हम हरे भी कर सकते हैं, ठीक, हरी भी कर सकते हैं। तो इसका हम, इसका अर्थ होता है जबकि ये लिंग वचन कालकारक में द्वंद्व समास के जितने भी उदाहरण होंगे ये बदल जाएंगे, अव्ययीभाव के नहीं बदलेंगे। और आगे देखते हैं बा, बात बात, कान कान। देखो ये तो आगा बात बात और यहाँ आगा बातों बात। तो अगर बातों बात आता है तो वो अव्ययीभाव का उदाहरण होगा, लेकिन अगर योजक चिन्ह बीच में आता है बात बात तो ये हमारा द्वंद्व समास का उदाहरण होगा, ठीक है। जबकि बातों बात में अव्ययीभाव समास है, बात बात में द्वंद्व समास है। कान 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 कान, और अगर कान कान को अगर परिवर्तित करें हम अव्ययीभाव समास में तो कानों कान हो जाएगा। जैसे हाथ हाथ हाथ, अगर इसे परिवर्तन करें तो इसका हाथों हाथ हो जाएगा, ठीक। ये हमने समझा। आगे देखते हैं, आगे हम उदाहरण लेते हैं। अब सीधा सीधा उदाहरण हमारा माता और पिता, मतलब और हमारा द्वंद्व समास के बीच में मैंने आपको बताया था योजक चिन्ह होगा, या अगर योजक चिन्ह नहीं होगा तो योजक चिन्ह की जगह और होगा, अथवा होगा, एवं होगा, या होगा, या एवं होगा। ऐसे बहुत शब्द हैं जो इसमें योजक चिन्ह की जगह प्रयोग होते हैं। जो और च आता है, च आता है संस्कृत वाले उदाहरण में, ठीक। पचास और एक, मैंने आपको बताया था पचास और एक मतलब इक्यावन, तो और आ गया, और या और लिख लो या योजक चिन्ह ले लो। जो पूरी पूर्ण संख्या है, जो जैसे दस हुआ, ये एक से दस तक की संख्या हुई, या दस बीस तीस चालीस पचास साठ सौ एक हज़ार दस हज़ार पचास हज़ार एक लाख करोड़ दस करोड़ जो भी हैं। बाकी अगर जो पूर्ण संख्या है वो द्वंद्व समास का उदाहरण नहीं होगी। जो अपूर्ण संख्या है, जो किसी दूसरे की सहायता से भी बननी है, जैसे इक्कीस ले लो, एक बीस और एक और आया, और या और किसी का हम योजक चिन्ह का प्रयोग कर सकते हैं, तो बीस और एक इक्कीस, तो इसी हिसाब से आ गया। देखो दिन और रात, तो हम दिन और रात को हम ऐसा भी तो लिख सकते हैं, दिन और रात, मतलब हमने और की जगह हमने यो सॉरी और की जगह हमने योजक चिन्ह लगाया, दिन और रात, और की जगह हमने योजक चिन्ह का प्रयोग करा। ऐसे ही आगे कल और परसों, तो और की जगह हम उसका प्रयोग कर सकते हैं हम योजक चिन्ह का, ठीक है। लाभ हानि एक दूसरे के विपरीत है, आज और कल, अनुकूल प्रतिकूल एक दूसरे के ये भी विपरीत है। तो मैंने आपको बताया था जो भी विपरीत के जितने भी उदाहरण होंगे विलोम शब्द के, वो सब द्वंद्व समास के उदाहरण होंगे और इनमें योजक चिन्ह लगा हुआ होगा बीच में, ठीक। ये होंगे जो संबंध भी इनमें पाया जाएगा, माता पिता, बहन भाई, या फिर नाना नानी, या कुछ भी जिसमें संबंध प्राप्त हो, तो वो भी एक आपका द्वंद्व समास का ही उदाहरण होगा। आगे देखते हैं कर्मधारय समास। अब आ जाता है आपका तीन, तीसरा नंबर, ठीक है, कर्मधारय समास। मैंने आपको बताया था कर्मधारय समास और द्विगु समास अगर अलग अलग गिनती हो रही है तो छह प्रकार के समास होंगे, और अगर कर्मधारय और द्विगु समास को तत्पुरुष समास के अंदर ले लिया जाए तो चार होंगे। लेकिन कर्मधारय का हम अपना देखते हैं, इसमें कर्मधारय का दूसरा पद जो होगा वो प्रधान होगा, दूसरा पद मतलब पहला प्रधान नहीं होगा, अब दूसरा प्रधान होगा, ठीक है। मतलब कर्मधारय, कर्म का मतलब है जैसे काम, कर्म का मतलब कार्य, और धार्य का मतलब धारण करने वाला, मतलब काम को धारण करने वाला। जैसे चाय वाला, मतलब चाय वाला, पूरा शब्द और चाय वाला, इसका चाय का हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, वाले से हमें फर्क पड़ा, मतलब किसकी ओर इशारा करा, तो इसमें दूसरा पद प्रधान हो गया। चाय तो नॉर्मल है, और वाला अगर उसमें जोड़ दिया जाए तो इसका अपना अलग मतलब निकलता है, किसी को और इशारा कर रहा है कि चाय वाला, चाय वाले से पहचान हुई, ना कि चाय से पहचान हुई। पान वाला मतलब पान से पहचान नहीं, पान एक अपना एक शब्द है, और वाला इसमें जोड़ दिया जाए तो पान वाला एक अपना अलग अर्थ दे दिया इसने, पान वाले ने। दूध वाला मतलब दूध वाला एक पहचान है। ऐसे ही स्वर्णकार, ऐसे ही कुंभकार, कुंभ प्लस कार, तो जब कार्य और धारण करने वाला मिलते हैं तो उसका किसका उदाहरण होगा, वो कर्मधारय समास का उदाहरण होगा। धारण करने वाला मतलब काम को धारण करने वाला, कर्मधारय का मतलब होता है काम को धारण करने वाला, कि काम क्या है और उसको धारण करने वाला हुआ, और इसका इसका क्या अर्थ निकला दूसरे पे डिपेंड होगा, ठीक। आगे देखते हैं, आगे यह है विशेषण और विशेष्य वाला समास भी कहलाता है, मतलब विशेषण और विशेष्य। तो इसमें विशेषण में क्या पाया जाएगा, जो विशेषण होगा उसमें गुण दोष संकेत निशान हो गए, जो मतलब विशेषण पाया जाएगा, और विशेष से एक आधार होगा अपना, ठीक है। सब आगे बताते हैं अभी। उदाहरण जैसे महात्मा, मतलब इसका दूसरा पद होता प्रधान, एक तो गुण दोष महान मतलब महात्मा, महान प्लस आत्मा, महान प्लस आत्मा, ठीक है। तो महान तो एक मतलब इसमें उपाधि है, और आत्मा एक, जब इससे महान के साथ में आत्मा जुड़ गई तो महात्मा बने, मतलब अलग ही इसका अपना अलग ही अर्थ दे दिया। तो विशेषण विशेष है, तो इसमें अगर देखा जाए तो विशेषण क्या है, इसमें विशेषण हुआ आपका महान और विशेष हुआ आपका आत्मा। तो विशेष से क्या होता है, विशेष से तो किसी भी मतलब संज्ञा सर्वनाम कुछ भी हो सकता है, और जो विशेषण होता है विशेषण वो होता है जिसका जो संज्ञा सर्वनाम या कुछ भी हो उसका अपना एक अर्थ देना और मतलब उसके करने वाले को बताना, तो वो विशेष, विशेषण विशेष होता था। जैसा पुरुषोत्तम, मतलब पुरुष प्लस उत्तम, पुरुष एक अपना अलग है और उत्तम अगर उसमें जोड़ जाए तो पुरुषोत्तम, मतलब वो एक अलग तरह का उसने बल दे दिया उसमें, वो पुरुषोत्तम। पीताम्बर, ऐसी कमीना मंत्री, तो कमीना कौन? कमीना एक विशेषण है, मंत्री एक विशेष्य है, तो मतलब मंत्री पे डिपेंड करता है कमीना, कमीना मंत्री, तो विशेषण हमारा ये कमीना हुआ और विशेष हमारा मंत्री हुआ। ऐसी सुंदर लड़की, सुंदर स्त्री, सुंदर हमारा विशेषण है और स्त्री एक विशेष्य है। लेकिन ये मत देखना इसमें बीच में आ रहा है, जैसे बीच में योजक चिन्ह है तो योजक चिन्ह हमारा कहाँ कहाँ प्राप्त हुआ हमें? द्वंद्व समास में। तो अभी ये सोच लो कि ये उसका द्वंद्व समास का नहीं, बल्कि इसमें विशेषण विशेष है। विशेषण क्या है? विशेषण सुंदर है और स्त्री एक विशेष है, मतलब नाम संज्ञा सर्वनाम कुछ भी, तो सुंदर स्त्री होगा। नटखट बालक, नटखट क्या है? नटखट एक विशेषण है और बालक एक विशेष है। शैतान छात्र, जहरीला सांप, अच्छा लड़का, तो विशेषण के साथ में विशेष्य का प्रयोग हुआ है, तो वो कर्मधारय समास का उदाहरण होगा। अब आगे देखते हैं, उपमान उपमेय वाला समास भी कहलाता है, उपमान और उपमेय वाला समास भी कहलाता है, ठीक है। उपमान क्या होता है? उपमान वो होता है जो पहले से प्रकृति द्वारा बनाया गया हो, मतलब जो पहले से इंसान का उसमें कोई रोल नहीं हो, वो उप, उपमान कहलाता है। उपमा क्या है? उपमा वो है जो बाद में आया हो या किसी के द्वारा बनाया गया हो, वो उपमा कहलाता है। जैसे प्रकृति जो बाद में आया हो, प्रकृति क्या होती है? जो बाद में आया हो। प्रसिद्धि जिसकी प्रसिद्धि बाद में हो, मतलब जो बाद में आया हो। पहले से मौजूदगी जो प्रकृति न हो, मतलब जो पहले से ही मौजूदगी है उसकी प्रकृति कोई नहीं है, मतलब कोई बनाया हुआ किसी का नहीं है, वो तो गॉड गिफ्टेड है पहले से ही। जैसे एक पहाड़ है या सूरज है, चाँद है, तारे हैं, ये किसी के द्वारा बनाए नहीं गए, ये पहले से ही गॉड गिफ्ट है, तो ये पहले से मौजूद है इनकी। जिससे तुलना की जाए या जिसकी तुलना की जाए, मतलब किसी सपोज करो मेरी आपसे, मैं आपसे तुलना कर रहा हूँ, तो ये आपका उसका उदाहरण होगा कर्मधारय का, और सब आपको बताया जाएगा। जैसे उदाहरण हुआ चंद्रमुख, मतलब चंद्र के समान मुख। देखो चंद्र क्या हुआ, चाँद एक प्रकृति द्वारा दिया गया है जो कि जो कि उपमान है, और उपमा क्या है, उपमा एक मुख, मुख है। तो मुख चंद्र, कनकलता, कमल नयन, कमल क्या है, कमल एक प्रकृति की देन है, जबकि नयन, नयन बाद में आया है और कमल पहले आ चुका है, ठीक है। मृग नयनी, तो इसकी डेफिनेशन उपमान जो पहले से ही प्रकृति द्वारा बनाया गया हो। मैंने आपको बताया उपमान वो होता है जो प्रकृति द्वारा बनाया गया हो, जिसमें इंसान का कोई रोल ना हो, और उपमा वो होता है जो बाद में आया हो या बाद में बनाया गया हो, जो इंसान के द्वारा बनाया गया हो, विकसित करा गया हो। कुछ भी हो सकता है, गाड़ी है, घोड़ा है, मतलब गाड़ी है, या फिर पेट्रोल पंप है, या फिर सड़क वगैरह है, ये प्रकृति की देन नहीं है क्योंकि ये इंसान ने बनाया है, ठीक है, तो इसलिए ये उपमा हो गई। आगे देखते हैं, आगे गुण और गुणी समास वाला भी कहलाता है। गुण होंगे इसमें, गुण और गुणी वाला ये समास भी कहलाता है। गुण कैसे हैं, उदाहरण देखो, ईमानदार शिक्षक, ईमानदार क्या है, ईमानदार एक गुण है, ठीक है। और वीर पुरुष, वीर पुरुष में एक वीर लगा दिया आगे तो वीर उसका गुण है कि वीर पुरुष, हाँ जी, और बुरा आदमी, तो बुरा क्या हुआ? बुरा एक गुण है और आदमी गुणी है, जिसके अंदर ये गुण पाया गया। भला व्यक्ति, भला एक गुण है और गुणी क्या है? गुणा गुणी व्यक्ति है, ठीक। कर्मठ नेता, कर्मठ गुण है और किसके अंदर है? गुणी के अंदर है, नेता के अंदर। बहादुर बालक, बहादुर एक गुण है और बालक गुणी है। साहसी सिपाही, साहसी क्या है? एक गुण है और सिपाही एक गुणी है आदि। मतलब ऐसे बहुत से उदाहरण हैं, उन्हें आप देख लीजिएगा, ठीक। आगे देखते हैं, आगे है कर्मधारय समास के अन्य नाम। कर्मधारय समास के अन्य नाम क्या है? उपमान उपमेय वाला समास भी है ये, विशेषण विशेष्य वाला समास भी है, ठीक है, कर्मधारय के अन्य नाम। और समास विग्रह होने पर पहचान शब्द क्या होंगे? पहचान शब्द होंगे रूप होगा या रूपी होगा या समान होगा या जैसा जो। ये समास विग्रह मतलब तोड़ के एक शब्द को कई अन्य उसमें जब तोड़ा जाता है उसे समास विग्रह बोलते हैं और पहचान उनकी ये होगी। उदाहरण पीताम्बर, मतलब पीला है वस्तु जो, उसको पीताम्बर बोलते हैं। कमल नयन, कमल के समान नयन, देखो इसमें समान आ गया और इसमें जो आ गया। वचना मृत, वचन रूपी मृत मतलब रूपी आ गया। चंद्रमुख, चंद्र जैसा मुख, ठीक है। तो ये हमारे इसके उदाहरण हुए। आगे देखते हैं, तो आगे द्विगु बात से यहीं तक रखते हैं हम, अगली वीडियो में बताएंगे, अगला समास लेके चलेंगे द्विगु। और अगर आपको ये अच्छी लगी वीडियो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जो घर में हमारे पढ़ रहे हैं बहन भाई उन तक ये वीडियो को पहुंचाओ फ्री में। और ज़्यादातर मैं आपसे ये कहना चाहूँगा, लॉकडाउन का समय है, बीमारी बहुत चल रही है, इनसे कृपया अपने आप को सुरक्षित रखें, बचा के रखें, घर में रहें। और चैनल अगर अच्छा लग रहा है तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और सबको बताएं चैनल के बारे में। धन्यवाद।